हाय फ्रेंड्स, मैं Rajveerr आपके लिए और एक न्यू वीडियो लेके आ चुका हूँ google tag manager से रिलेटेड। जैसे कि मैंने आपको बताया था प्रीवियस वीडियो में कि मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप जो GTM code होते हैं उसे आप अपनी वेबसाइट के साथ कैसे इंटीग्रेट कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अब मैंने यहाँ पे अपना जो WordPress पैनल है उसे ओपन कर रखा है एंड यहाँ पे google tag manager भी ओपन कर रखा है। ओके, सो जैसे ही ये ओपन कर रखा है यहाँ पे आपको क्लिक करना है जो भी आपका कंटेनर नेम होगा। जैसे मेरा ये कंटेनर नेम है, मैंने इस पर क्लिक कर दिया है। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया इसके बाद सबसे पहले हमारा जो है यहाँ पे कि हमें कोड यहाँ पे निकालना है, तो हम यहाँ पे एडमिन वाले पैनल पे जाएंगे एंड जैसे एडमिन वाले पैनल पे जाएंगे यहाँ पे हमें ऑप्शन देखने को मिल जाएगा install google tag manager. इस पर मैं क्लिक करूँगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा कोड यहाँ पे आ चुके हैं एंड यहाँ पे वेबसाइट पे मुझे जाना है एंड इसके बाद यहाँ पे आप चाहो तो अपीयरेंस वाले ऑप्शन में जाके थीम फाइल एडिटर पे जाके इसे ओपन कर सकते हो एंड यहाँ से भी आप जाके इसमें कोड को पेस्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको मिल जाएगा ऑप्शन .php, ये देख सकते हो header.php का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। ये रहा थीम हेडर header.php, यहाँ पे भी जाके आप ऐड कर सकते हो। बट मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करूँगा कि आप यहाँ पे जो भी कोड इम्प्लीमेंट करो वो कुछ प्लगइन के थ्रू ही करो, because तभी ये वर्क होता है, वरना अभी कुछ इशू एंड ग्लिचेस आते रहते हैं। ओके, तो यहाँ पे मैं सिंपली आऊँगा नीचे एंड यहाँ पे मैं आऊँगा कोड स्निपेट्स में एंड यहाँ पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा कोड स्निपेट्स वाले पे, ये यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेगा। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो code snippets and add snippets आ रहा है एंड हेडर फुटर आ रहा है। तो मुझे क्लिक करना है header and footer, because header and footer पे ही मैं यहाँ पे ऐड करने वाला हूँ। ओके, तो इसके बाद मैं यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मुझे सारे ऑप्शन दिख गए, हेडर एंड फुटर ये। तो मैं यहाँ पे सिंपली आता हूँ google tag manager पे, यहाँ से मैं पहले कॉपी करता हूँ GTM tag and यहाँ पे आता हूँ एंड इसके बाद मैं यहाँ पे जैसे हेडर में ये पेस्ट करना है तो मैं इसके नीचे कर देता हूँ यहाँ पे पेस्ट, ये मेरा यहाँ पे पेस्ट हो चुका है। एंड इसके बाद यहाँ पे बॉडी में आता हूँ, because body के लिए भी यहाँ पे एक कोड है, तो मैं यहाँ पे कॉपी करता हूँ इसे जो बॉडी वाले पे सेक्शन में ऐड करना है एंड यहाँ पे आना है एंड इसके बाद आपको यहाँ पे करना है पेस्ट बॉडी वाले सेक्शन में एंड इसके बाद करना है save and changes. Okay, but यहाँ पे जो मैंने यहाँ पे जो प्लगइन ले रखा है वो कोड स्निपेट्स लिया है। ये प्लगइन अगर आपको इंस्टॉल करना नहीं आता तो आप प्रीवियस मेरी वीडियो जाके देख सकते हो WordPress की, वहाँ पे ऑलरेडी मैंने बता रखा है। ओके, तो यहाँ पे जैसे ये हो चुका है, मैं इसे रिफ्रेश कर देता हूँ। यहाँ पे कंटिन्यू, यहाँ पे देख लेते हैं कि यहाँ पे ये हुए हैं कि नहीं हुए, या तो यहाँ पे ऑलरेडी आ रहे हैं। ठीक है, अब मैं इसे करता हूँ सेव एंड चेंजेस। जैसे मैं सेव एंड चेंजेस पे करूँगा ये मेरा सेव हो चुका है एंड इसके बाद मैं यहाँ पे आता हूँ प्लगइन्स, ताकि मैं आपको दिखा सकूँ कि आप प्लगइन कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। ओके, सो यहाँ पे आते हैं एंड यहाँ पे आपको क्लिक करना है ऐड न्यू प्लगइन एंड इसके बाद आपको सर्च करना है कोड स्निपेट्स। ओके, सो जैसे आप यहाँ पे कोड स्निपेट्स सर्च करोगे इस वाले सेक्शन पे कोड स्निपेट्स, <clears throat> आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कोड स्निपेट्स, जैसे कि ये वाला सेक्शन, ठीक है, WP code, इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। एंड इसके बाद आपको जाके इसमें सारे जो भी हेडर फुटर जहाँ पे भी ऐड ऑन करने हैं, जो भी टैग, वो आप यहाँ पे टैग करोगे एंड सेव करोगे, उसके बाद आपको ये देखने को मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे लाइव आपको दिखा भी देता हूँ। मैं यहाँ पे पहले तो अपने साइट का कॉपी कर लेता हूँ एंड कॉपी करने के बाद मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया है एंड यहाँ पे मैं इसे पेस्ट करता हूँ एंड यहाँ पे सर्च करता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ फिर मैं यहाँ पे कंट्रोल you करता हूँ एंड इसके बाद मैं यहाँ पे टैग मैनेजर पे जाता हूँ एंड यहाँ पे जो मेरा GTM code दिख रहा है इसे मैं यहाँ पे कॉपी करता हूँ एंड यहाँ पे मैं आता हूँ एंड इसके बाद मैं यहाँ पे कंट्रोल F and V करता हूँ। तो आप देख सकते हो ऑलरेडी मेरा जो GTM है Google Tag Manager वो यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। तो इस तरीके से आप भी अपना गूगल टैग जो कोड है वो कनेक्ट कर सकते हो अपने वेबसाइट से। उसके बाद यहाँ पे ईजिली जाके डाटा ट्रैक कर सकते हो। I hope so कि आपको समझ में आ गया होगा कि आप Google Tag Manager code को कैसे इंटीग्रेट कर सकते हो अपने वेबसाइट के साथ। अगर फिर भी कोई इशू आता है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट कर सकते हो। And thanks for watching this video.